कोरोना से उबरते ही चीन से एक और डराने वाली खबर आ रही है। वहाँ बच्चों में रहस्यमयी बीमारी दिख रही है, जिसके लक्षण निमोनिया से मिलते जुलते हैं। हू ने चीन से बीमारी की डिटेल मांगते हुए जानकारी सार्वजनिक की। इसके साथ ही ये खौफ बढ़ रहा है कि क्या चीन एक बार फिर सांस से जुड़ी कोई खतरनाक बीमारी दुनिया को देने वाला है। रहस्यमयी निमोनिया से जुड़े ज़्यादातर मरीज चीन के उत्तर पूर्वी बीजिंग और लियानिंग के अस्पतालों में देखे जा रहे हैं। बच्चों में तेज बुखार, खांसी और सांस लेने में परेशानी जैसे लक्षण हैं, जो कि निमोनिया की तरह हैं। कोरोना में भी इसी तरह के संकेत होते हैं, लेकिन अब तक बच्चे इस महामारी से काफ़ी हद तक बचे रहे थे। इस बीच ये सवाल उठ रहा है कि क्या कोविड ही नए रूप में इस बार बच्चों पर हमलावर हो रहा है, या फिर चीन की वजह से कोई नया वायरस पैदा हो चुका। बता दें कि कोरोना के बारे में भी माना जाता है कि उसका ओरिजिन चीन का वुहान मार्केट या फिर लैब था। ग्लोबल संस्थाओं का मानना है कि ज़्यादातर महामारियों की शुरुआत अफ्रीका या एशियाई देशों से होती है। हू के डिसीज आउटब्रेक में भी ये बात मानी गई। ये ग्लोबल स्तर पर ज्ञात और अज्ञात बीमारियों पर बातचीत करती है। Monkey pox, Zika virus, Ebola virus, SARS, MERS और हाल में तबाही मचा चुका कोरोना वायरस। इन सभी बीमारियों का ओरिजिन एशिया और अफ्रीका ही है। खासकर सांस से जुड़ी बीमारियों की शुरुआत चीन से ही कनेक्टेड दिखाई देती है। हालाँकि इस बारे में कभी कोई पुष्टि नहीं हो सकी।